हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप? आज हम आपके cost accounting सब्जेक्ट का सारा डिटेल एक बार डिस्कशन करेंगे और cost accounting की हमारी जो फर्स्ट क्लास है, हमें क्या-क्या पढ़ना है cost accounting में, उसके सारे कंटेंट को हम डिटेल में समझ लेते हैं। कैसे पेपर डिज़ाइन होगा, किस तरीके से हमारे क्वेश्चंस पूछे जाएंगे एग्जाम में, वो सारी चीज़ें एक एक करके हम उसको समझते हैं। उसके बाद हम चैप्टर को स्टार्ट करें तो मेरे हिसाब से ज़्यादा बेटर रहेगा कि आपको करना कैसे कैसे है, प्लान कर पाओगे। आपका पहले मैं एग्ज़ाम का, मैंने कुछ चैप्टर्स लिखे हैं यहाँ पे, लेकिन पहले मैं एग्ज़ाम की बात कर लूँ तो आपके एग्ज़ाम जो है, जब भी एग्ज़ाम होते हैं आपके, इस एग्ज़ाम के अंदर आपके cost accounting में नंबर ऑफ क्वेश्चंस की बात करते हैं सबसे पहले। तो नंबर ऑफ क्वेश्चन की बात करें तो नंबर ऑफ जो आपके क्वेश्चंस होंगे एग्जाम में वो होंगे फाइव। नंबर ऑफ क्वेश्चंस कितने होने वाले हैं आपके? पांच ही क्वेश्चन आएंगे एग्जाम में, प्रैक्टिकल जो भी रहेगा। पांच क्वेश्चन है तो मैं पांचों क्वेश्चन को बाइफिकेट कर देता हूं कि सर किस किस तरीके से पांच क्वेश्चन होगा। जैसे मान लेते हैं क्वेश्चन नंबर वन, मान लेते हैं क्वेश्चन नंबर टू, मान लेते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री, मान लेते हैं question number four and last question number five. Question number one भी हमारा, और सभी क्वेश्चन फिफ्टीन मार्क्स के होंगे, फिफ्टीन का रेशियो रहेगा। तो आपका जो एग्जाम होगा वो होगा सेवेंटी फाइव मार्क्स का। बाकी बाद में आपको ग्रेडिंग किया जाएगा, वो डीयू का सिस्टम है। बाकी क्वेश्चंस पेपर में आपको पंद्रह पंद्रह नंबर का मिलेगा। अब क्वेश्चन नंबर वन जो होगा ना, इसके अंदर दो पार्ट होंगे आपके, ए और बी पार्ट, और इसके और में भी मिलेगा आपको ए और बी पार्ट। समझ रहे हो बात? और मैक्सिमम पॉसिबिलिटी रहता है जो क्वेश्चन नंबर वन डिजाइन होता है आपका, आप रजिस्टर पर लिख लेना और मार्क भी कर लेना। जो मैक्सिमम पॉसिबिलिटी रहता है जो क्वेश्चन नंबर वन हमारा डिजाइन होता है ना, वो क्वेश्चन नंबर वन डिजाइन होता है एक तो हमारा कॉस्ट शीट के चैप्टर से और एक हमारा मटेरियल के लगभग चैप्टर से, या कॉस्ट शीट मान लेते हैं, और थ्योरी पार्ट होता है इसमें एक कि बिन कार्ड क्या है, और वो जो थ्योरी पार्ट होता है ना वो होता है मटेरियल में से। इस बात का ध्यान रखें। तो क्वेश्चन नंबर वन देखिए, कहने को एक क्वेश्चन है लेकिन इसमें आपके दो पार्ट हो गए, ए और बी, साढ़े सात नंबर, दस नंबर, पांच नंबर, कुछ भी रेशियो हो सकता है, और इसके और में भी मिलेगा आपका। तो मैंने ये दो चैप्टर क्यों लिया, क्योंकि चार क्वेश्चन बनाने के लिए दो चैप्टर को ये कंसिडर करते हैं। क्वेश्चन नंबर टू की हम बात करें तो इसमें अगेन आपको देखने को मिलेगा ए पार्ट, बी पार्ट और ए पार्ट और बी पार्ट, यानी फाइनली आपको यहाँ पे भी चार क्वेश्चन देखने को मिलेंगे जिसमें से दो करने हैं, ठीक है ना। अब ये जो क्वेश्चन डिजाइन होता है एग्जामिनर, वैसे तो कहीं से भी वो उठा पिकअप कर लेते हैं, लेकिन ये जो दो सेकंड क्वेश्चन है, एक ये मटेरियल, देखिए जो मैंने यहाँ पे क्वेश्चंस लिखे हैं ना चैप्टर, वो चैप्टर आपके बुक के इंडेक्स वाइज नहीं है। चैप्टर नंबर बुक में होता है कॉस्ट शीट नंबर दो होता है मटेरियल। मैं जिस हिसाब से आपको करवाऊंगा उस हिसाब से मैं लेके चल रहा हूँ, ठीक है ना। तो इसके अंदर से डिजाइन होता है हमारा पेपर। और क्वेश्चन नंबर थ्री, इसके अंदर ज़्यादा से ज़्यादा चांसेस है कि एक क्वेश्चन आ गया, जैसे क्वेश्चन आ गया और उसके और में भी एक क्वेश्चन आ गया, मतलब इसमें ए बी के चांसेस कम हो जाते हैं। ये पूरा एक क्वेश्चन पंद्रह नंबर का रखने की कोशिश करता है एग्जामिनर। बाकी क्वेश्चन नंबर फोर में अगेन ए और बी के कॉन्सेप्ट में बढ़ जाता है। ए और बी, मैं किस चैप्टर में कितने नंबर का आएगा मैं बोर्ड पे साइड में ही लिख दूंगा, ए और बी में बढ़ जाता है। तो होपफुली आपको पेपर समझ में आया होगा कि ए और बी पार्ट में इस तरीके से क्वेश्चन बटेगा। अगर हम इसकी बात करें तो मैक्सिमम केसेस है कि इन दोनों चैप्टर का वेटेज पंद्रह नंबर है, ये ध्यान रखना। मैं ऐसे बता देता हूं आपको, क्वेश्चन पेपर में नहीं, मैं चैप्टर का वेटेज ही बता देता हूं। इन दोनों चैप्टर का वेटेज क्या होगा हमारा 15 मार्क्स का। कॉन्ट्रैक्ट और इन दोनों चैप्टर का वेटेज है हमारा 15 मार्क्स का। अब कैसे भी करे वो, आगे पीछे करे, थ्योरी प्रैक्टिकल कुछ भी मिक्स करे, तो अल्टीमेटली आप देख पाओगे हमारे दो क्वेश्चन कंप्लीट हो गए, यानी 30 नंबर हो गए। इसके बाद देखा जाए ना तो इन तीन चैप्टर का वेटेज 15 नंबर का रहता है, ठीक है। इसके बाद मटीरियल और ओवरहेड मैंने थोड़ा ऊपर नीचे रख दिया, मटीरियल ओवरहेड मिला लो, या मटीरियल को मैं अलग से स्पेशल चैप्टर के कैटेगरी में रखना चाहूंगा, ये 15 नंबर का वेटेज रखेगा, ठीक है। अगले चैप्टर की हम बात करें तो ये जो तीन चैप्टर बच गए, जैसे ये तीन हमारे, ये जो दो चैप्टर बच गए, ये आपका 15 मार्क्स का कवर करेगा। तो देखो 15 15 30 15 45 60 और आपका 75। तो इस तरीके से आपका पेपर 75 मार्क्स का डिवाइड होगा। हमें कौन सा करेंगे, सबसे पहले हम कॉस्ट शीट करेंगे। कॉस्ट शीट के बाद मैं अक्सर वो चैप्टर करवाता हूं जो आपको बहुत इजीली समझ में आ जाए। कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट करेंगे यानी जॉब बैच कॉस्टिंग, और उसके बाद क्या करेंगे हम, process costing and joint product and by product. फिर हम मटेरियल करेंगे, इसके बाद फिर हम रिकंसिलेशन करेंगे। मैं दोबारा बता देता हूं हमें कैसे सीक्वेंस में करना चाहिए ताकि आसान हो। पहले कॉस्ट शीट कर लेते हैं, इसमें ओवरव्यू मिल जाता है, फिर कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, इजी रहता है, प्रोसेस करते हैं, इजी रहता है, फिर मटेरियल करेंगे, मटेरियल करने के बाद रिकंसिलेशन। एक बात ध्यान रखिएगा, रिकंसिलेशन चैप्टर आप तब तक नहीं कर सकते जब तक आपको कॉस्ट शीट ना आए, लिंक है आपस में।
ठीक है। इसके बाद फिर हम आए करेंगे सर्विस कॉस्ट और मशीन आवर रेट, ये दोनों आपस में लिंक है लगभग लगभग फॉर्मेट और कॉन्सेप्ट वाइज, तो इन दोनों को साथ में करना है। इसके बाद लेबर, ओवरहेड और ये, ये तीनों चैप्टर अलग है, ये सबसे लास्ट में कवर करते हैं क्योंकि लेबर वाला जो चैप्टर थोड़ा सा इंटरेस्टिंग नहीं लगता बच्चों को, ओवरहेड का चैप्टर भी थोड़ा बोरिंग लगता है, इसके अंदर ओवरहेड डिस्ट्रीब्यूशन का पार्ट आ जाता है और ये थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड आता है। तो मैंने पहले वो, वो सारे चैप्टर कंप्लीट कर लिए, यानी आप ध्यान से देखो ना तो जो 60 मार्क्स का है ना तो बड़े आसान से होगा, बड़े इजी से, कोई दिक्कत नहीं होने वाला। तो ये हमारा पूरा सिलेबस है। वीडियोस को ध्यान से देखना है एप्लीकेशन में और उसके अंदर चैप्टर वाइज ही मैं लगाऊंगा। लाइव सेक्शन में लाइव क्लासेस जाएंगी आपकी, जिसके और उससे उसके साथ साथ वो रिकॉर्डिंग फॉर्मेट में आपका लाइव में भी पड़ा होगा और कंटेंट मार्केट में भी आ जाएगा। बुक्स कौन सी लेनी है आपको इसके लिए, तो आपको आगे इसके लिए जो बुक है वो है महेश्वरी मित्तल, महेश्वरी मित्तल, एक तो महेश्वरी मित्तल बुक लेनी है आपको, और इसके साथ साथ आप साथ के साथ ले लें 10 ईयर बाय कर लेना, 10 ईयर, और 10 ईयर आप शिवदास का लेना ज़्यादा बेटर है, शिवदास का आप ऑनलाइन अमेजोन वगैरह पे भी ऑर्डर कर सकते हो, इनके वेबसाइट पे भी जाके ऑर्डर कर सकते हो, ये सारा रहेगा। तो ये पूरा का पूरा हमारा cost accounting जो कि कितने नंबर का था, 75 मार्क्स का था, और ये पूरा मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया cost accounting का। तो फर्स्ट इसके अंदर आप एक बार cost accounting का टॉपिक देख लेना, टॉपिक देखने के बाद फिर हम स्टार्ट करेंगे फर्स्ट चैप्टर कॉस्ट शीट। तो कॉस्ट शीट से हमें स्टार्ट करना है, ठीक है। तो एक बार आप इसको नोट कर लीजिए, इसके बाद फिर हम देखते हैं।